तोते भाई, इस जंगल में लगता है नए हो, पहले तो कभी नहीं देखा मैंने आपको।
हाँ हाँ, मैं आज ही आया हूँ अपने परिवार के साथ इस जंगल में। बस मुझे जल्द से जल्द अपना घोंसला बनाना है।
घोंसला? अरे रे, कालू के होते हुए तुम घोंसले में क्यों रहोगे? मेरे पास अपना घर है, तुम मेरा घर किराए पर ले सकते हो।
पर मैं गरीब तोता हूँ, मैं इतने पैसे नहीं दे सकता कि मैं तुम्हारा घर किराए पर ले लूँ।
एक तो यही मसला है, ना जाने सब पक्षी किराए का सुनकर इतना क्यों डरते हैं। तोते, तुम मेरे घर का किराया सुनकर बिल्कुल हैरान रह जाओगे, और हाँ, तुम बहुत ज्यादा खुश भी हो जाओगे।
अच्छा, तो फिर मुझे भी बता दो, आखिर कितने हजार है तुम्हारे घर का किराया?
तोते, हजार नहीं बल्कि सिर्फ सौ रुपए, बस सौ रुपए है मेरे घर का किराया।
क्या सिर्फ सौ रुपए?
कालू कौवा तोते और उसके परिवार को लेकर अपने दूसरे वाले घर पर चला जाता है।
इतना बड़ा घर? कालू कौवे, तुम कहीं पागल तो नहीं हो जो इतना बड़ा घर सिर्फ सौ रुपए किराए पर दे रहे हो? या कहीं ऐसा तो नहीं कि इस घर में किसी चुड़ैल का साया हो?
हाँ तोते जी, ऐसा ही होगा, तभी तो ये घर इतने कम किराए में मिल रहा है। क्या हो गया है तोते, खुद भी डरते हो और अपनी पत्नी को भी डरा रहे हो। तुम्हें पता नहीं शायद कि मैं बहुत रहमदिल पक्षी हूँ। मुझे इस तरह गरीब पक्षियों की मदद करने में बहुत आनंद मिलता है।
वाह वाह, क्या बात है, तुम जैसे संस्कारी कौवे बहुत कम नजर आते हैं आज के जमाने में।
बस फिर तोता कालू कौवे का वे घर किराए पर ले लेता है।
हो गया मेरा काम, आखिर मैंने इस मूर्ख तोते को अपने जाल में फंसा ही लिया।
दोस्तों, अगर आप सबने इस कहानी को अभी तक लाइक नहीं किया तो जल्दी से कर लें, क्योंकि ये कहानी आगे और भी ज़्यादा interesting होने वाली है। कालू कौवा तोते को अपना घर किराए पर देकर वहां से चला जाता है।
कितना मजबूत और कितना अच्छा घर है तोते जी, अब तो हम हमेशा इसी घर में रहेंगे।
नन्हा तोता भी अपना नया घर देखकर बहुत ज़्यादा खुश हो रहा था।
देखिए ना जी, हमारा बेटा कितना खुश हो गया। कौवे ने हमें बहुत बड़ी खुशी दी है, वरना हम गरीब पक्षी इस बड़े घर में रहने का बस सोच ही सकते थे।
बस अब वे तोते का परिवार बड़े आराम से कालू कौवे के घर में रह रहा था। फिर इसी तरह पूरा एक महीना गुजर जाता है। एक दिन कालू कौवा बबलू कौवे को लेकर तोते के घर पर आ जाता है और बबलू कौवा कोई मामूली नहीं बल्कि पुलिस वाला था।
चलो तोते, महीना पूरा हो गया, जल्दी से मेरा किराया दो।
ओहो, तुमने यहाँ आने की क्यों जहमत की? मैं बस तुम्हें किराया देने आ ही रहा था। अच्छा वैसे कालू कौवे, तुम किराया लेने आए हो ना, तो इस पुलिस वाले को साथ क्यों लाए हो?
चलो चलो जल्दी से कालू कौवे का किराया दो इसे।
हाँ हाँ, मैं अभी सौ रुपये लाकर देता हूँ।
क्या सौ रुपए? ये क्या बोल रहे हो? पागल समझा है मुझे जो मैं इतना बड़ा और इतना अच्छा घर तुम्हें सौ रुपए किराए पर दे दूंगा। फटाफट मेरे दस हजार रुपए दो किराए के, वरना अच्छा नहीं होगा। जल्दी करो तोते, वरना डंडे से मार मार कर तुम्हारी कमर तोड़ दूंगा। तोते जी, दस हजार रुपए कहाँ से लाएंगे हम इतने पैसे? मैं मानती हूँ ये घर अच्छा है, परंतु दस हजार रुपए तो इस घर का किराया नहीं हो सकता। इंस्पेक्टर जी, ये तोती बहुत बोल रही है, एक काम करो इसके बच्चे को ही उठा लो।
नहीं नहीं, ऐसा ना करो कालू कौवे, मैंने तो तुम्हें एक रहमदिल पक्षी समझा था, पर तुम तो शैतान से भी आगे के निकले।
मुझे बकवास नहीं सुननी, मुझे पैसे दो पैसे।
मुझे समय दो थोड़ा, मैं आज शाम तक तुम्हारे पैसे तुम्हें दे दूंगा।
तोता तो बेचारा बहुत ज़्यादा परेशान था। वे अपना छोटा सा खेत एक पक्षी को बेच देता है।
ये रहे तुम्हारे पैसे, रखो अपना घर अपने पास, मुझे नहीं चाहिए तुम्हारा घर।
मेरे बाबा को लूटा है ना, देखना इसकी सजा जरूर मिलेगी तुम्हें।
तोता बेचारा अपने परिवार को लेकर वापस उस जंगल को छोड़कर चला जाता है।
बेचारा तोता अपने खेत से भी गया और मेरे घर से भी। तोते के साथ गेम खेलने में मजा आया। ये लो बबलू कौवे तुम्हारे पैसे। इसी तरह पक्षियों को बेवकूफ बना बनाकर हम बहुत ज्यादा अमीर हो जाएंगे।
फिर एक हफ्ते के बाद मीनू चिड़िया अपने बेटे मानो चिड़िया के साथ उस जंगल में आती है।
मिल गया, मिल गया मुझे नया शिकार।
कालू कौवा भागा भागा मीनू चिड़िया के पास चला जाता है।
कौवे भाई, क्या इस जंगल में मुझे छोटी सी झोपड़ी किराए पर मिल सकती है? नहीं नहीं, मैं तुम्हें झोपड़ी में रहने नहीं दूंगा। चिड़िया बहन, तुम मेरा बड़ा घर किराए पर ले सकती हो। पर कौवे भाई, मेरे हालात अभी अच्छे नहीं, मैं आपका भी बड़ा घर किराए पर नहीं ले सकती। अरे बाबा, पहले किराया तो सुन लो, मेरे घर का किराया सिर्फ सौ रुपए है। सौ रुपए? वाह कौवे भाई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, अब तो मैं आपके घर में जरूर रहूंगी।
बस फिर क्या था, कालू कौवा मीनू चिड़िया को भी बेवकूफ़ बनाकर उसे अपना महंगा घर किराए पर दे देता है। और अब मीनू चिड़िया अपने मानो चिड़िया के साथ बड़े आराम से कालू कौवे के बड़े से घर में रह रही थी। फिर इसी तरह एक और महीना गुजर जाता है। कालू कौवा हमेशा की तरह बबलू कौवे को लेकर किराया लेने मीनू चिड़िया के घर पर आया हुआ था।
चलो चलो जल्दी से बीस हजार रुपए किराया निकालो मेरा, कोई बहाना नहीं चलेगा। कालू कौवे, तुम झूठ क्यों बोल रहे हो? बीस हजार रुपए नहीं बल्कि सिर्फ सौ रुपए किराया है तुम्हारे घर का। सौ रुपए? अरे मैं क्या पागल हूँ, मैं अपने घर का छोटा सा हिस्सा भी सौ रुपए किराए पर कभी नहीं दूंगा।
चलो जल्दी करो चिड़िया, पैसे निकालो, वरना तुम्हारे बेटे को ले जाकर काला बास के पीछे डाल दूंगा। बस अपनी ये धमकियां अपने पास रखो बबलू चोर। अरे बाप रे, इसे कैसे पता चला कि मैं कोई पुलिस वाला नहीं बल्कि एक चोर हूँ? तुम जानते हो मुझे कि मैं कौन हूँ? मैं इंस्पेक्टर मीनू चिड़िया हूँ। साथियों साथियों आ जाओ, पकड़ लो इसे फौरन से।
मीनू चिड़िया के दोनों साथी घर में आते हैं और कालू कौवे और बबलू कौवे को कस के पकड़ लेते हैं।
काफी महीनों से मुझे तुम्हारी ही तलाश थी, जो तुम पुलिस वाले बनकर पक्षियों को लूटे पे लूटे जा रहे थे।
और अब मीनू चिड़िया कालू कौवे और बबलू कौवे को जेल में बंद करके उनकी अच्छे से पिटाई लगाती है।
चलो भाई, जल्दी से पकोड़े तैयार कर लेती हूँ, पक्षी भी बस आते ही होंगे।
मीनू चिड़िया गरम गरम पकोड़े बेचती थी और सब पक्षियों को मीनू चिड़िया के पकोड़े बहुत ही पसंद थे। थोड़ी देर के बाद मीनू चिड़िया की दुकान पर कुछ पक्षी आते हैं।
चलो भाई मीनू चिड़िया, जल्दी से स्वादिष्ट पकोड़े खिला दो, बहुत भूख लग रही है मुझे।
भाई पहले मुझे देना मीनू चिड़िया, मैं कब से यहाँ खड़ी हूँ। पहले बात का कोई सीन नहीं है बुलबुल बहन, जो पहले आया है पकोड़े तो उसे ही मिलेंगे। अरे अरे पक्षियों, क्यों लड़ रहे हो? तुम सबको मैं दूंगी ना, सबको दूंगी पकोड़े।
फिर मीनू चिड़िया गरम गरम पकोड़े निकालकर पक्षियों को देती है और पक्षी मजे से खाते हैं।
अरे वाह, कितनी स्वादिष्ट सुगंध आ रही है। मीनू चिड़िया के पकोड़ों की तो क्या ही बात है। मुझसे तो अब और रहा नहीं जाएगा, मुझे पकोड़े खाने हैं।
पकोड़े खाने के लिए कालू कौवा मीनू चिड़िया के पास चला जाता है।
मीनू चिड़िया मीनू चिड़िया, दूसरे जंगल से उड़ता हुआ आ रहा हूँ, बहुत भूख लग रही है, थोड़े पकोड़े खिला दो। हाँ हाँ कालू कौवे, अभी देती हूँ तुम्हें पकोड़े, बस रुको जरा।
मीनू चिड़िया कालू कौवे को भी पकोड़े दे देती है और कालू कौवा भी मजे से सारे पकोड़े खाता है। दोस्तों, अगर आप सबने इस कहानी को अभी तक लाइक नहीं किया तो जल्दी से कर लें, क्योंकि ये कहानी आगे और भी ज़्यादा interesting होने वाली है।
यार मीनू चिड़िया, पकोड़े तो वाकई में लाजवाब थे, परंतु मेरे पास पैसे नहीं हैं, मैं तुम्हें अभी पैसे नहीं दे सकता। कोई बात नहीं कालू कौवे, पैसे का क्या है, अगली बार आना तो दे जाना पैसे।
कालू कौवा फिर खुश होकर वहां से चला जाता है। अगले दिन सुबह भी कालू कौवे का फिर से पकोड़े खाने का मन हो रहा था।
कल तो मीनू चिड़िया को बेवकूफ बनाकर कितने सारे पकोड़े खा लिए थे, परंतु आज जाऊंगा तो मीनू चिड़िया आज के साथ कल वाले भी पैसे मांगेगी। पर मैं अभी क्या करूं, पकोड़े खाए बिना तो मुझसे रहा नहीं जाएगा।
वे कालू कौवा बहुत आलसी था, कोई काम वाम नहीं करता था, जिस कारण उसके पास बिल्कुल भी पैसे नहीं होते थे।
मीनू चिड़िया, मैं आ गया। चलो अब मुझे गरम गरम पकोड़े ला कर दो। और हाँ, मैं पैसे भी लाया हूँ, आज मुझे दो प्लेट देना।
फिर मीनू चिड़िया कालू कौवे के सामने दो प्लेट पकोड़े रखती है और कालू कौवा जल्दी जल्दी वे सारे पकोड़े खाने लगता है।
लाओ कालू कौवे, कल के और आज के पैसे दे दो। अरे मेरी पैसों की पोटली कहाँ है? अरे मेरे साथ तो ही थी। हाय रे, मुझे लगता है पैसों की पोटली मुझसे कहीं गिर गई। मेरे पास तो अब पैसे नहीं है। मीनू चिड़िया, मैं तुम्हें आज भी पैसे नहीं दे सकता। मीनू चिड़िया, ये कालू कौवा बहुत तेज है, कमाता तो कुछ है ही नहीं, तो पैसे कहाँ से आएंगे? झूठ बोल रहा है ये तुमसे। हाँ कालू कौवे, सब समझ रही हूँ मैं, झूठे हो तुम बहुत। आइंदा मेरी दुकान पर कभी मत आना। चलो भागो यहाँ से।
इस तरह मीनू चिड़िया कालू कौवे को अपनी दुकान से भगा देती है। थोड़ी देर के बाद मीनू चिड़िया की दुकान पर मिट्ठू महाराज अपने सैनिक के साथ आते हैं।
मिट्ठू महाराज, आप मेरी दुकान पर, मेरे लिए बहुत बड़ी बात है कि आप खुद मेरी दुकान पर आए।
आना तो पड़ेगा ना मीनू चिड़िया, जो तुम अपने पकौड़े इतने स्वादिष्ट बनाती हो। वैसे भी बारिशों के दिन आने ही वाले हैं। जंगल में जब बारिश होगी तो मैं अपनी तोती रानी को लेकर आऊंगा तुम्हारी दुकान पर। तुम मेरी तोती रानी को स्वादिष्ट पकौड़े बनाकर खिलाना, वो बहुत ज्यादा खुश हो जाएगी।
जरूर जरूर आइएगा मिट्ठू महाराज, मैं पकोड़े बनाकर तैयार रखूंगी।
ये सारी बातें थोड़ा दूर बैठा कालू कौवा सुन रहा था।
अच्छा, इस मीनू चिड़िया ने आज मुझे दुकान से भगाया था ना, मुझे इससे बदला लेना है, मैं इससे बदला लेकर रहूंगा। अब देखो मैं करता क्या हूँ मीनू चिड़िया के साथ।
कालू कौवा अपना बदला लेना चाहता था, वो बहुत ज्यादा गुस्सा था। फिर दो दिन ऐसे ही गुजर जाते हैं। एक दिन जंगल में तेज बारिश शुरू हो जाती है।
आज बारिश हो रही है, इसका मतलब आज मिट्ठू महाराज तोती रानी के साथ मेरी दुकान पर आएंगे। चलो जल्दी से पकोड़े बनाने के लिए बेसन तैयार कर लेती हूँ।
फिर मीनू चिड़िया पकोड़े बनाने के लिए बेसन तैयार करने लगती है। कालू कौवा इस तेज बारिश में भी मीनू चिड़िया पर नजर रखा हुआ था।
मैं भी देखता हूँ कि कैसे तोती रानी मीनू चिड़िया के मजेदार पकोड़े खाती है।
कालू कौवा उड़ता हुआ तेजी से जाता है और अपनी नोकीली चोंच से मीनू चिड़िया का छाता फाड़ देता है।
हाय रे, ये छाता कैसे फट गया? पानी तो अंदर आ रहा है।
बारिश काफी तेज हो रही थी और बारिश का पानी सीधा बेसन के अंदर जा रहा था।
हाय रे, ये क्या हो गया? ये बेसन तो बिल्कुल पतला पानी की तरह हो गया। अब मैं पकोड़े कैसे बनाऊंगी?
मीनू चिड़िया बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है। तभी मीनू चिड़िया को अपनी माँ की एक रेसिपी याद आती है। वे जल्दी जल्दी उस पतले बेसन को ही मसालेदार कढ़ी बनाने लगती है। थोड़ी देर के बाद बारिश में घूमते घूमते मिट्ठू महाराज और तोती रानी भी मीनू चिड़िया की दुकान पर आते हैं।
मीनू चिड़िया, हम आ गए, चलो जल्दी से हमें गरम गरम पकोड़े खिलाओ।
मिट्ठू महाराज, पकोड़े और किसी दिन। आज मैंने आपके और तोती रानी के लिए पकोड़ों से भी ज्यादा स्वादिष्ट चीज बनाई है।
मीनू चिड़िया प्याले में दोनों को मसालेदार कढ़ी निकाल कर देती है। वे दोनों फिर उस कढ़ी को पीने लगते हैं।
मजेदार मजा ही आ गया, इतनी स्वादिष्ट कढ़ी ये तो मैंने अपने जीवन में कभी नहीं खाई।
महाराज को भी वे कढ़ी बहुत ज़्यादा पसंद आती है।
मीनू चिड़िया, आज तो तुमने हमारा दिल खुश कर दिया। बोलो बोलो, तुम्हें क्या चाहिए?
मिट्ठू महाराज, मुझे कुछ नहीं चाहिए, बस आप और तोती रानी इसी तरह मेरी दुकान पर आते रहें तो मैं खुश रहूंगी।
दूर बैठा कालू कौवा भी ये सब देख रहा था। वे तो ये सब देखकर जल भुनकर कबाब हो जाता है। दोस्तों, अगर आप सबको मीनू चिड़िया पसंद है तो मीनू चिड़िया के लिए एक लाइक ज़रूर कर दें।
वैसे अब ठंडी का मौसम आने वाला है और ठंडी के मौसम में तो मुझे कोई शिकार नहीं मिलता, क्योंकि सारे पक्षी अपने अपने बच्चों के साथ अपने घरों में रहते हैं, कोई घर से बाहर नहीं निकलता। इसीलिए मुझे अभी से ही अपने भोजन का इंतजाम करके रखना होगा।
बाजू चील का घर तो बहुत बड़ा था और उसके पास अपना एक काफ़ी बड़ा फ्रिज भी था जिसमें वे पक्षियों का मांस रखती थी।
मम्मा मम्मा, आप अभी से ही बहुत सारे पक्षियों का शिकार कर करके उन्हें फ्रिज में जमा दो। जब ठंडी का मौसम आएगा तो हम रोजाना घर बैठे आराम से पक्षियों का मांस खा सकेंगे। वाह, मेरा बच्चा कितना होशियार है, बहुत अच्छा उपाय दिया तुमने। बस मैं आज से ही जाकर पक्षियों का शिकार करना शुरू कर देती हूँ और अपने फ्रिज को पक्षियों के मांस से भर देती हूँ। हाँ ठीक है मम्मा, आप जाओ जल्दी से और पक्षियों का शिकार करो।
फिर बाजू चील अपने बेटे के उपाय के मुताबिक पक्षियों के जंगल में शिकार करने चली जाती है।
भाई कोई छुपे ना छुपे, मैं आ रहा हूँ।
बच्चों की छुट्टियां थीं, इसी वजह से सब बच्चे लुका छुपी खेल रहे थे और मानो चिड़ा पक्षियों को ढूंढ रहा था।
हम्म बहुत मज़े से खेला जा रहा है ना, अभी इनका खेल खराब करती हूँ।
बाजू चील भागी भागी झाड़ियों की तरफ़ आती है और नन्हे कबूतर को अपने पंजों से पकड़कर वहाँ से ले जाती है।
बचाओ बचाओ, मुझे बचाओ। अरे मेरा दोस्त नन्हा कबूतर, कोई बचाओ इसे। अरे दोस्तों, ये क्या हो गया? हमारे दोस्त को तो चील पकड़ कर ले गई। अब क्या होगा? हम कबूतर अंकल को क्या जवाब देंगे? ये तो बहुत बुरा हुआ। अब हम कबूतर अंकल को क्या मुँह दिखाएँगे जाकर? पर इसमें हमारी कोई गलती नहीं, हम तो खेल रहे थे ना।
दोस्तों, अगर आप सबने इस कहानी को अभी तक लाइक नहीं किया तो जल्दी से कर लें, क्योंकि ये कहानी आगे और भी ज़्यादा interesting होने वाली है। डर के मारे सारे बच्चे अपने अपने माता पिता को लेकर आते हैं और उन्हें बाजू चील का बताते हैं।
हाय रे, ऐसा कैसे हो सकता है? मेरा बच्चा मेरा बच्चा। ऐसा कैसे कर सकती है बाजू चील? हर बार पक्षियों को परेशान करने आ जाती है। मम्मा, हमें क्या पता था कि बाजू चील हमला कर देगी, वरना हम पक्षी तो खेलते ही नहीं। नन्हे पक्षियों, तुम सबकी वजह से आज मेरे बच्चे की जान चली गई। हर वक्त खेल, हर वक्त खेल अच्छा नहीं होता। कबूतर, बच्चों को क्यों डांट रहे हो? बच्चे अगर खेलेंगे नहीं तो क्या घर में बैठे रहेंगे? हाँ कबूतर भाई, बस तुम सब्र करो। और हाँ पक्षियों, अब से हम सबको अपने अपने बच्चों का खुद ख्याल रखना होगा, क्योंकि बाजू चील दोबारा भी हमला कर सकती है। हाँ हाँ राजू, अब तुम्हें घर से बिल्कुल बाहर नहीं जाना।
नन्हे कबूतर की वजह से काफ़ी सारे पक्षी बहुत ज़्यादा ही डर गए थे। अगले दिन तो सारे नन्हे पक्षी अपने अपने घरों में आराम से बैठे हुए थे, कोई भी अपने घर से बाहर नहीं जा रहा था।
अरे ये क्या, आज तो जंगल में कोई बच्चा नहीं दिख रहा। लगता है सब पक्षियों ने अपने अपने बच्चों को घरों में छुपा कर रखा है। पर मैं भी नहीं जाऊँगी बिना शिकार के, शिकार तो अपने साथ लेकर ही जाऊँगी। मम्मा, मैं ऐसे घर में नहीं बैठ सकती ना, मुझे मानो चिड़े के पास जाना है, उसके साथ खेलना है मुझे। कह दिया ना कि बाहर बहुत खतरा है, तो क्यों जिद करी जा रही हो? मम्मा, मैं इस घर में बैठी बैठी बहुत थक गई, मुझे ले चलो ना वहाँ पर।
बुलबुल ना मानते हुए भी अपनी बेटी की बात मान ही लेती है।
अच्छा चलो चलते हैं मानो चिड़े के घर पर, पर हाँ मैं खुद जाऊँगी तुम्हें छोड़ने।
फिर वे दोनों माँ बेटी अपने घर से निकलकर मीनू चिड़िया के घर की तरफ़ जाने लगती हैं। ये देखते ही बाजू चील भी भागी भागी बुलबुल का पीछा कर रही थी।
अरे बाप रे, ये क्या बला पीछे लग गई। जल्दी से मीनू चिड़िया का घर आ जाए, वरना मैं और मेरी बच्ची तो जान से जाएँगे आज।
बाजू चील तो फिर बाजू चील थी। वे काफ़ी ही तेज़ी में उड़कर बुलबुल की ओर आती है और उससे उसकी बेटी छीनकर वहाँ से भाग जाती है।
<laughs> मेरी बच्ची मेरी बच्ची को छोड़ दो।
घर पर आकर बाजू चील नन्ही बुलबुल को भी मारकर अपने फ्रिज में जमा देती है।
बस अब जल्दी जल्दी आहिस्ता आहिस्ता सब नन्हे पक्षियों का शिकार करके इस फ्रिज में जमा दूँगी।
अगले दिन बाजू चील किसी तरह सोनू चिड़िया का भी शिकार करके उसे वहाँ से ले जाती है।
हाय रे, मेरी सोनू मेरी सोनू चिड़िया को ले गई अपने साथ। बाजू चील, तुम नहीं बचोगी, देखना तुम्हारे साथ भी बहुत बुरा होगा। हाँ मीनू चिड़िया, तुम देखना उस जालिम चील के साथ भी बहुत ही बुरा होगा।
बाजू चील भी थोड़ी दूर बैठी पक्षियों की बातें सुन सुनकर बहुत ज़्यादा खुश हो रही थी।
ये पक्षी और कर भी कह सकते हैं, मैं तो इन पक्षियों को छोड़ूँगी नहीं। जब तक इस जंगल के सारे पक्षियों का शिकार नहीं कर लेती, मुझे सुकून नहीं मिलेगा।
दूसरी ओर नन्हे चील को काफ़ी ज़्यादा भूख लगी थी, इसीलिए वे फ्रिज से कबूतर का मांस निकालकर उसे खाने लगता है।
कबूतर का मांस तो बहुत मज़े का है, एक काम करता हूँ, सारा खा लेता हूँ।
नन्हा चील भूख के मारे जल्दी जल्दी नन्हे कबूतर का मांस खा रहा था कि तभी अचानक ही एक बड़ी सी हड्डी आकर उसकी चोंच में फंस जाती है। वे तो उस हड्डी को निकालने की बहुत कोशिश करता है, पर वह हड्डी तो उसकी चोंच से निकल ही नहीं रही थी। थोड़ी देर में बाजू चील भी सोनू चिड़िया को लेकर वहाँ पर आती है। जब वे ये सब देखती है तो वे भी काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाती है।
अरे रे, ये हड्डी कैसे फंस गई तुम्हारे गले में? रुको जरा, मैं निकालती हूँ अभी।
बाजू चील भी काफ़ी ज़ोर लगाकर उस हड्डी को चोंच से बाहर निकालने में लगी थी, पर वह हड्डी तो निकलने का नाम ही नहीं ले रही थी।
हाँ, मैं तो थक गई, पर ये हड्डी है कि निकलने का नाम ही नहीं ले रही। अब मैं क्या करूँ बेटा?
आज का दिन गुजरता है और अगला दिन आ जाता है, पर उस नन्हे चील के गले से तो अभी तक हड्डी नहीं निकली थी और भूख के मारे नन्हा चील तो काफ़ी ज़्यादा निढाल हो गया था।
बेटा ऐसे तो ना करो, अपनी आँख खोलो, तुम्हें क्या हो गया है?
भूख प्यास के मारे वे नन्हा चील उसी समय मर जाता है और ये देखकर बाजू चील तो बहुत ज़्यादा रोई जा रही थी।
मेरा बेटा, मेरा बेटा मुझे छोड़कर चला गया। चील आंटी, आपको बहुत अच्छी सजा मिली। मेरी मम्मा और बाकी पक्षी भी इसी तरह रो रहे थे, परंतु आपको जरा सी भी दया नहीं आई और बच्चों को मारती नहीं, ये आपको उसी की सजा मिल रही है।
ये बात सुनकर चील को तो एहसास हो जाता है कि उसने ये पक्षियों के साथ बहुत ज़्यादा ही गलत किया है।
बेटा, तुम ठीक कहती हो, मुझे एहसास हो गया है कि मैंने तुम्हारी मम्मा और बाकी के सब पक्षियों के साथ बहुत गलत किया है। जाओ बेटा, अब से तुम आजाद हो। मैं आज के बाद किसी भी पक्षी का शिकार नहीं करूंगी। जो मरे हुए पक्षी होंगे सिर्फ उन्हीं का ही मांस खाऊंगी।
ये बात सुनकर सोनू चिड़िया खुशी खुशी लौटकर वापस अपने घर चली जाती है।